तो स्वागत आपका हमारे यूटूब चैनल में जिसका नाप मुहमत सह्भ आज हमारे साथ है तारिक भाई और हम लोग निकल चुके हैं अपनी जर्णी पर पर पता नहीं जाना कहा है बस निकल चुके है यह देखिए हमारे थोड़ा सा गाउं बने रही है हमारे साथ यह दे की रोड है आप देखिए आपके शेरों में यह रोड नहीं होती है यह कुल कुरसी लगी यह दो महादा चो दमरा बोले पूर है लाल नहीं कुरसी लगा हुए यह प्यारी सी अरियाली और सब जमीन देखकर मुझे अबरार रहमत कासिव की एक नजम यादा रही है कि मेरे हातिव ہے बंदे से परवर दिगार तो हुसन चमन तो ही रंगे भार तुम्हे राज चमन तुही रंगे बहर मुसोर हूँ मैं तेरह तू साहिकार एस सुबह एसामे एदिन और रात एरंगीन दिल का सहसी काइनात की हुरों मलायक जिन्णात में किया है तुझे इस रुफल म कि तेरे लिए मैंने क्या ना किया एदुनिया जहां बज्मे आ राईयां मैं फिल् 1 मेले एतन हाईया फलक का तुझे सामी आना दिया जमें पर तुझे आबदाना दिया मिले अबसारों से भी तुझे हुसले पहाड़ों में भी तुझको दिये रास्ते पानी हवा और समसो कमर मोज रवा एक किनारा भवर साखों पे गुल्चे चटकते हुए फलक के सितारे चमकते हुए सबजे फूले भरी के आरिया पंच्छी उड़ती हुई तितलिया सोला समन में मिट्टी संग ज़रने के बज़ते हुए जलतरंग जीलों में हसते हुए कवल धर्ती पे मौसम की लिखी गजल सर्दी गर्मी बारिस से धूप चेहरा एकद और एरंग रूप दरिंदो चरिंदो पे काबू दिया तुझे भाई दे के बाजू दिया बहन दी तुझे और सरीखे सफर इरिष्टे नाते गराना एगर अवलाद भी दी दीए वालिदेन अलिफ लाम मीम काफ और एंगेन एकलो जहानत सओरो नजर इबस्ती इसेरा इखुसकी उतर और उस पे किताब हईदायत भी दी नभी भी उतार सरीयत भी दी गरज के सभी कुछ है तेरे लिए बता क्या किया तूने मेरे लिए याद ही आवा है कि सामने महिला है खड़े ले इसे लिए परण्टे का इपना ही उस्किल दिया और यहाँ इसा लागत जिसे यह लिए नहीं काहें कि इपना पिछड़ा करूंगा है यह लख साधियो कोई जी डीव नय्मी ऑड़ाा हिवाजीब लागताई आउड साधियम आ है तू वीडिययो बना भे लंगताई तो हाथ अजाल तू याद्ध भाएं और तू वीडियो बना तТ Soviets है जैसे रंडी नाचात हुए जैसे उंगा रंडी नाचत होए और लागा था उन लोग का कि जो नहीं मैं रंडी वीडियो बनावता हूं माद ऐसे ठीक है जाए यहा था भाई नोकिया मोबाईल का माडल 1100 में आए अब सहेर पलस्टू में चल लागा था यही बज़ा सनाई को कुछ नापा हो अब यहां के लोग का लागा था कि सोचल मेडिया का यूज यूटूब का यूज गाना के लिए फेस्बूक का यूज बोटू डाले लिए साधी भीया वाला और जोने करों का यूज पोर्स ने देखे लिए और मुबाईल का यसा यादा यूज नहीं है अब बात करें लिए यूज बात कुछ लोग कुछ भी लोगी चूथिया सोच है ये की वज़ा से पहुच जादा बद्लब्द कि छड़ा देतना पिछडा रही जेतना उड़ाते सोचिया को ता पिछडा जमीनियां उतरे नाई पिख़़ी है जयतना लोग पिछड़े जमीन आगे शल नहीं ल इसलिए क्योंकि सामने महिला है कहीं गाल तूटने का खथरा इसलिए परहंटे कैमरा यूज कर रहे हैं अज़त मक्दू मसरब जांगिर सम्नानी कि आगे हैं कि दर्गा शरीफ जो एक इस हुचा में पढ़ता है कि यहां के जो बाबा है सेयद मक्दू मसरब जांगिर सम्नानी रहमत अले सम्नान से आए हुए थे उन्हें यहां कब दीन कजंडा काड़ दिया अच्छा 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 इस हलुआ है यह हलुआ पराठा यह है सलामी जर्वादा लगबग शचा शरीव का सलामी जर्वादा मुझे लगता है कमशलम यह लगबग 70-800 साल है ज्यादा पुराना है बहतरी है लोगों की बहुत परेशानिया यहां दूर होती है उनके फजल से यहां आराम मिलता है परेशानिया का कोई भी शहरी वो किसी वी जात हर मदख के हो माइने नहीं रखता है हमारे अउलिया एक्राम की जगहां है यहां लोग आए और शिफा पाते हैं अलहम देल्लाइए कि शिफा का मरकद है यह चलते हैं दोस्तों धीरे धीरे हम में दर्वादे की तरफ बढ़ गए हैं सलामी दर्वादा क्रास कर चुके हैं और दोस्तों आप यह देखें मदारा कितना सांदार है कोई दिक्त नहीं कोई दिक्कत है हमारे साथ ही यह यूटूबर है कोई अनसे मिलता करें हे एक शोटा है जी अश्य जी उपचरें अनकी नमगोंदा को भाई है यह भी यूटूबर जबरदस्त हैं आप इनके चैनल पर जा करके देख सकते हैं यह बी पूछ लो नमो अलम्द चैनल का नाम भाई साव पर क्या है वहाई जाहिए खादी मशरफी और कुछ बारे में पूछ लो यहां के बारे में बताएंगे कुछ तफिए पर चलिए पर बताते हैं उपद आने पर बिल्कुल करा क्या सकतना तॉर अभाई पर चाहत तॉर हम यहां का क्का है क्वारा जिक व्रे म्हां खुद कर लाहिए लाएंगे क्वšिए टाने पर खो disp Parlוב, जहिए खूद जाने प्रनलिक मनाचाते हैं थाल अजल्च छिए बादाम के लादादा थाल्बस का लादादा है जाते हैं जिस दर पे आप लोगा महमान आते हैं तमाम लोग जाहर या जाहरीन लोग यहां की जियारत करने के लिए यहां पर जो हजरत सुल्तान सेयद मगदूम असरफ सम्नानी रखमतुलान का आस्ताना आप सामने देख सकते होंगे जी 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 इहां पर कुछ मजारे लिए आप देख सकते होंगे बाहर जो आस्तानी के बाहर हैं यहां के सज्जाद'न नसीन वह मतवल्ली की सब आस्तान वह मजार और आप मजार के जियारत भी प्रहा सकते हैं इन्दर दो मजारे होती है इसमें कन्फीज होता है कौन मगदुम पाक की मज़ार है कौन उनके भांजी अब्दुर्जाक नुरूलेंड की मज़ार है तो गेड के जश्ट सामने वाली जो मज़ार पड़ेगी वह हजरत सिल्टान सेद मगदुम असरफ सम्नानी की मज़ार पड़ेगी और इसके आपेस्टेक्रम करें दो ए कि जीवल उर्चै avd from the स्निय त मज़िए वह इसके ओने प्रीजार जरी तमाम जाहरीन तमाम मरीजों को सिफा मिलता है इसी दर्गा से में से परिशार हान आते हैं जैसे किसी को बूत्रे जिन जिनात और सेवी मामलात हैं इन सब चीजों के लिए जादेते लोग आते हैं और यह मगदूम पाक का रोजा है यह लगबग और यह निर शरीफ आप देख सकते हैं इसमें अपनी हयात में आवे जमजम मिलाया इसमें शिफा इतनी है कि मैं आप से क्या बता हूँ यहां लाखों की तादाद में लोग आते निर शरीफ का पानी लेगे जाते हैं और मुझाइद भाई आपके यूट्यूब चलना चलना तो जाहिर सी बात है आपकुछ बोलने हैं ते ही क्या क्यीन संत्रक हो जरा उलएं ठाब अब मुए अपने लबजों में आपको हज़रत मगदू मसरफ सिम्नानी के बारे में बताता हूँ कि उत्तर परदेश जिलाम बेटकर नगर किशोचा सरीफ की जियारत करने दूर दूर से लोग आते हैं किशोचा सरीफ में हज़रत मगदू मसरफ की याद में हर साल 27 मौर्रम को बड़ा उर्स लगता है जिसमें दुनिया भर के जाहरी नाते हैं हज़रत मगदू मसरफ सिम्नानी का जन्मी एरान सिम्नान सहर में हुआ था सिम्नान सबालने के कुछ वर सबाद उन्होंने फकिरी ले ली थी लखनों से फैजबाद और अकबरपूर होते हुए किशोचा सरीफ पहुचा जा सकता है कुल दूरी सौ किलो में है हज़रत मगदू मसरफ सिम्नानी ने पैदा लिविस्व के कई देसों की यत्रा करते हुए सूफी मत के सिधानतों और उदेसों का परशार परशार किया जी हाँ भाईयों भाईयों हमने आपको जल्जले में दरगां सरीफ की जयरत तो गरवा दी है पर इसकी खुबसूरती को और अच्छे से जानने के लिए आपको दरगां सरीफ आना पड़ेगा यह बेहती अच्छी जहां है पर कुछ लोगों ने अपने मफाद के लिए इस चीज़ का गलत इस्तिमाल किया है पर आप जिस नियत से आएंगे आपको यह जहां वैसे ही लगेगी आप जिस भी नियत के साथ आएंगे आपको यह जहां वैसे ही लगेगी कुछ लोगों ने अपने फाइदे के लिए यहां पर बहुत से गलत काम किये पर आप जिस भी नियत से आएंगे आपको वो नियत पूरी होगी और हमारा सफर नहीं पर सुर्ख खतम होता है तो जी हां भाईयों बैनों हमारा दर्गा सरीफ वला वो लोग नहीं पर खतम होता ह अब हम कहते हैं कि जोजा को अलविदा